हेलो बच्चों, JEE Mains 2024 की सीरीज में आप सभी का स्वागत है। आज मैं एक और क्वेश्चन लेके आया हूं जो JEE Mains 2024 में 6 अप्रैल को मॉर्निंग में पूछा हुआ क्वेश्चन था। क्वेश्चंस को एक बार आप ध्यान से पढ़िए, क्या है। Which of the following is metamer of the following compound X. ये हमारे पास एक्स कंपाउंड है, ये हमारे पास एक्स कंपाउंड है, ठीक है, जिसका Metamer बताना है कि इनमें से कौन सा होगा। तो Metamer के बारे में मैं पहले <clears throat> आपको बता दूं। तो Metamer में क्या होता है, Metamer में कुछ कंडीशन होते हैं। क्या कंडीशन होता है, तो पहला कंडीशन के बारे में सुनो आप। हमारे पास पॉलीवैलेंट एटम होना चाहिए। पॉलीवैलेंट एटम, पॉलीवैलेंट एटम का मतलब वो दो या दो से ज्यादा बॉन्ड बनाता हो, पॉलीवैलेंट एटम होना चाहिए। दूसरा, नंबर ऑफ एल्किल ग्रुप क्या होने चाहिए, अलग अलग होने चाहिए। Number of alkyl group are different, तो वो क्या कहलाएगा, Metamer कहलाएगा। वो दो कंपाउंड आपस में क्या कहलाएंगे, Metamer कहलाएंगे। इसके बाद क्या आपको ध्यान रखना है कि मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम होना चाहिए एंड फंक्शनल ग्रुप भी सेम होना चाहिए। क्या होना चाहिए, फंक्शनल ग्रुप भी सेम होना चाहिए। तो Metamer के लिए ये कंडीशन जरूरी है कि पॉलीवैलेंट उसके अंदर एटम होना चाहिए। जैसे पॉलीवैलेंट एटम का मतलब ऑक्सीजन के इधर उधर बन सकते हैं, जैसे इधर मान लो एक सी एस लगा दिया, इधर एक सी टू एच फाइव लगा दिया, ठीक है। अब इसमें हम क्या करेंगे, दोनों तरफ सी टू एच फाइव, दोनों तरफ सी टू एच फाइव लगा दिया। तो अब इधर क्या करेंगे, इधर सी थ्री एच सेवन और इधर सी एच थ्री लगा दिया, अब बीच में ऑक्सीजन, तो ये आपस में क्या कहलाएंगे, Metamer कहलाएंगे। क्यों कि पॉलीवैलेंट के एटम के दोनों तरफ डिफरेंट डिफरेंट टाइप के एटम हो गए, तो ये करने से हमें क्या मिलेगा, Metamer मिलेगा। दूसरा, number of alkyl group different होना चाहिए, मतलब इधर भी एल्किल ग्रुप देखे, इधर का एल्किल ग्रुप डिफरेंट हो गया, इधर का एल्किल ग्रुप डिफरेंट हो गया। ये कहने का, इस ऑक्सीजन के इधर उधर नहीं देखना है कि इधर तो दोनों तरफ आप बोल दोगे कि सर इधर भी सी टू एच फाइव है, इधर भी सी टू एच फाइव है, ये नहीं देखना है। जो हमारा Metamer बन रहा है उसमें अलग होना चाहिए। देखो अब इधर सी एच थ्री है, इधर सी थ्री एच सेवन है, तो इधर अलग हो गया, देखो यहाँ से यहाँ, वो कहने का मतलब है। तीसरा, मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम होना चाहिए, फंक्शनल ग्रुप सेम होना चाहिए, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अब हम लोग, ये हमें कंडीशन ध्यान रखना है Metamer के केस में। अब हम लोग वापस क्वेश्चन पे आते हैं। आप इस क्वेश्चन को ध्यान से देखो, क्या है, ये हमारे पास कंपाउंड है, एक तरफ क्या है देखो अब ये हमारे पास फंक्शनल ग्रुप है, अमाइड हमारा फंक्शनल ग्रुप है, ध्यान देना अमाइड हमारा क्या है, फंक्शनल ग्रुप है। तो इसमें देखो अमाइड हमारा फंक्शनल ग्रुप है, इसमें हमारा अमाइड तो फंक्शनल ग्रुप चेंज ही हो गया, इधर अमीन हो गया और इधर क्या हो गया है, एल्डिहाइड हो गया, ये दोनों अलग अलग, ये तो खत्म हो गया। इसमें हमारा फंक्शनल ग्रुप सेम है, इसमें हमारा फंक्शनल ग्रुप सेम है, यानी कि ये कंडीशन फुलफिल हो रहा है। मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम होना चाहिए। तो इधर देखो बेंजीन है, इधर साइक्लोहेक्सेन है, इसमें देखो इधर बेंजीन है, इधर भी बेंजीन हो गया, मॉलिक्यूलर फार्मूला ही चेंज हो गया, खत्म। इस वाले में देखो इधर साइक्लोबेंजीन है, इधर भी साइक्लोबेंजीन है, ये खत्म, बचा कौन सा, यही, यही आपका आंसर हो गया। आप इसको कैसे करोगे, आप इसको ध्यान से देख लो। ये हमारा फंक्शनल ग्रुप हो गया, उसके एक तरफ क्या है साइक्लो ग्रुप, एक तरफ हमारा क्या होना चाहिए, बेंजीन है। तो अब इधर देखो ध्यान से देखो, इनमें एक तरफ हमारा क्या है साइक्लो ग्रुप है, एक तरफ हमारा बेंजीन है, एक तरफ साइक्लो ग्रुप है, एक तरफ हमारा बेंजीन है, दोनों तरफ तो सेम ही है। लेकिन ध्यान से देखो यहाँ पे फंक्शनल ग्रुप से जो हमारा अटैच है वो क्या है, एक तरफ कार्बन से अटैच है हमारा साइक्लो, साइक्लोहेक्सेन, और इधर देखो कार्बन से अटैच क्या है हमारा फिनाइल बेंजीन रिंग, इधर नाइट्रोजन से अटैच बेंजीन है, इधर किससे अटैच है, तो दोनों तरफ एल्किल ग्रुप अलग अलग हो गया। तो अगर एल्किल ग्रुप अलग अलग हो गया मतलब वो हमारा क्या हो जाएगा, Metamer हो जाएगा। तो होप सो ये क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। ऐसे ही और पीवाई।